हेलो दोस्तों मैं सवरों बलिक आप सभी का टोपिक स्टेडियू में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले है रेलवे की बहुत बड़ी वेकेंसी के बारे में जिसके फोर्म आज से भरे जाने थे बट डेट चेंज करके ये डेट आपकी एक मार्च यानिकी कल से कर दी गई है कल से इसका जो ओफिशल नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया जाएगा और फोर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे तो अभी इस वीडियो में हम डेटेल में बात करने वाले सभी चीजों के बारे में क्या इसमें कौलिफिकेशन रहेगी क्या एज रहेगी और किस तरीके से हम सिस्टमेटिक वे में इसकी प्रपेशन करेंगे बस आप इसको एंड तक देखेगा अगर आपको इसमें जो बाते मैं बताऊंगो वह अच्छी लगे समझ में आए हापको लगे कि हाप पोजिटिव चीज है और इससे हमें एक डारेक्शन मिल सकती है इस साल वेकेंसी में जो निकलिया है इसमें सेलेक्शन लेने में तो आप प्लीज लाइक कर दीजेगा और अपने फैमिली मेंबर को अपने दोस्तों को सेर जरूर कर दीजेगा ठीक है और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्र कर लेते हैं और bell icon को भी on कर लेते हैं ठीक है चलिए आप बात कर लेते हैं vacancies के बारे में तो vacancies की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो आपकी level 1 post है इसमें करीब आपकी एक लांक vacancy तो केवल इसमें है level 1 post दीके जो group D वाली vacancy थी आपको वो level 1 post की vacancy थी यानि कि आप group D की vacancy भी इसको बोल सकते हैं ठीक है अब अगर मैं बात करूँ बाकी बची 30,000 vacancy की तो वह आपकी है non-technical popular categories की यानि की NTPC की paramedical staff की और ministeral and isolate categories की ठीक है तो ये आपकी 30,000 vacancy और साथ इसाथ आपके एक लांक vacancy है level 1 post में तो ये खुद में एक बहुत बड़ी vacancy है आज तक हमने जो देखा था इससे पहले जो railway vacancy निकली थी group D की वह सबसे बड़ी vacancy थी बट ये उससे भी बड़ी vacancy है अगर आप थोड़ा सा इसको देखे ध्यान से और अगर चाहें तो आप इस साल selection ले सकते हैं ठीक है अगर मैं अब बात करूँ यहाँ पे आपकी qualification और age और इन सब चीज़ों की तो ये चीज़े भी मैं आपको बता देता हूं इसी वीडियो में तो दोस्तों अगर age की मैं बात करूँ सबसे पहले तो इसमें minimum age आपकी जो होनी चाहिए वो 18 साल होनी चाहिए कितनी 18 साल आपकी minimum होनी चाहिए और maximum age आपकी 32 तक आप form भर सकते हैं ये age आपकी journal category के है बाकी जो SC, ST, OBC जो category है 10% reservation quote है वो सबकुछ अलग से आपकी बढ़ जाएगी वो notification के बाद ही ये सारी चीज़े पता चल सकेगी बट अभी जो चीज़े मैं आपको बता रहा हूं ये पहली vacancies के base पे ही बता रहा हूं ठीक है कल आपको detail में पता चल जाएगा ये तो है 18 से 32 तो है जनल वाल होगी फिर अकर मैं इस आए टिया होना चाहिए या नहीं होना चाहिए आपके पास हो तब भी ठीक है अगर नहीं है तो तब भी ठीक है कोई इसमें requirement नहीं है और आप 12 पास है तो तब भी भड़ सक्ते है आप graduation कर रखlyे आपने कोई भी degree ले रख़्किया आप कोई भी degree वाला is form को भड़ सकत ठीक है और बाकी इसमें एक्जाम के अगर मैं बात करूं तो एक्जाम में वही CBT1 और CBT2 आपका स्टेज जो होता है वही इसमें एक्जाम होना है और बाकी यह सारी चीजे तो हो गई एक प्रिवेस जो वैकेंसी थी उनके आदार पर और अगर जो भी चेंजिस इन चीजों में आता है वो जो नोटिफिकेशन आएगा कल उसके बाद मैं आपको बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करके एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको सारी चीजे अच्छे से किले कर दू तो यह है बाकी और सारी चीजे कल ही डिसकस करेंगे क्योंकि आज यह चीजे तो मैं पहले भी आपको डिसकस कर चुका हूँ कि फीस कितनी है कैसे रिफंड होगा यह बाकी चीजे और कल डिसकस करेंगे अभी मेन बात है प्रिप्रेशन की अब कैसे त्यारी करें कि 100% 2019 में इन वेकेंसियों में ही आप सेलेक्शन ले जाए जो गलतिया पहले की थी उन गलतियों को रिपीट नहीं करना है क्योंकि इससे पहले भी जो वेकेंसिया थी उसमें भी बहुत सारे बच्चों नहीं होना है आगे भी रेलवे की वेकेंसिया आने वाली है बहुत सारे बहुत अच्छे marks हमें मिले हैं topic study से पढ़के तो देखे content की कमी बिल्कुल नहीं छोड़ने दूँगा मैं पूरा content प्रोवाइड कराऊंगा आपको और exam के point of view से यह नहीं कि बहुत सारे चैनल क्या होते हैं कि आपना जो उनके मन में आ रहा है वो upload कर देते हैं मेरा यही एक खासियत है कि चीजों को उसी direction में लेके जाता हूं वही चीजा पढ़ाने की कोशिज करता हूं जो exam में पूछे जाते हैं trick method से जो भी आपको best लगे आप पहली पुरानी वीडियोस देख सकते हैं नीचे मैं बहुत सारे वीडियोस के link देदूँगा वहाँ से जाके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं कि किस किस तरीकी से मैं आपको study कराता हूं तो ये चीजे मैं आपको बता देना चाहता हूं पहले से ही कि आप बिल्कुल भी वीडियो को miss मत करेगा क्योंकि पूरे के पूरे courses यहाँ पे आपके लिए upload किये जाएंगे ठीक है पूरा पूरा में बात यह है कि आपके जो doubts आते हैं वो आप डिरेक्ट यूट्यूब पर discuss नहीं कर सकते तो उसके लिए आपके जो groups बनाऊंगा मैं ठीक है टेलिग्राम पे या WhatsApp पे या Facebook पे उन ग्रूप में आप खुद भी discuss कर सकते हैं जितने भी आप दोस्त जुडेंगे तो आप वह एक ऐसा confidence हो कि हां मैं इस जो exam को देने आया हूं इसमें 100% clear करके ले जाओंगा और इसको 100% selection ले जाओंगा ठीक है तो ऐसा कुछ मैं आपके लिए systematic way में एक पूरा schedule बना रहा हूं और किस किस तरीके से हमें पढ़ाई करने हैं वो सब कुछ मैं उसमें आपको बता ठीक है अगर आपको यह मेरा जो एक initiative है जो मैंने आपके लिए एक decision लिया है मेहनत करने का भी और आपको पढ़ाने के लिए जो यह positive चीजे सोची हैं अगर आपको पसंद आईए तो please मुझे comment box में एक positive सा reply दे दीजेगा ताकि motivation मिल जाए हां कि मैं अच्छा कर रहा हूं और आपको भी वह अच्छा लग रहा है ठीक है फिर मिलते है next वीडियो में कल मैं आपको जो पूरा notification आएगा उसको describe करके बताऊंगा उसमें मिलेंगे बाकी के लिए तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए मिलते है next वीडियो में त झाल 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 झाल